नहीं बढ़ जाता।
Hello students, I am Aarti and I heartily welcome you all to my YouTube channel Arti Education World. My dear students, इस वीडियो में हम आपकी 8th क्लास की इंग्लिश की worksheet नंबर 26 पढ़ेंगे, जिसकी डेट है 28 of December 2020। My dear student, सबसे पहले तो नेम ऑफ द स्टूडेंट में आप अपना नाम लिख लेंगे। Name of the class teacher में लिखेंगे अपने क्लास टीचर का नाम। अगर किसी के स्कूल में बोला है कि अपने सब्जेक्ट टीचर्स का नाम लिखिए, फिर लिखना है आपको इंग्लिश टीचर का नाम, राइट। चलिए अब शुरू करते हैं आपकी वर्कशीट। तो बच्चों, जो हम चैप्टर पढ़ रहे थे दिस इज jody's fawn, उसी को आगे बढ़ाते हैं इस वर्कशीट में और पढ़ते हैं। चैप्टर पढ़ने से पहले हमें करनी है एक छोटी सी एक्सरसाइज। वो क्या करनी है? Put the sentences in the correct order in the blank blanks below. जो हमें नीचे ये जो सेंटेंसेस दिए गए हैं ना, देर आर 5 सेंटेंसेस, 5 सेंटेंसेस दिए गए हैं और ये इन्होंने जंबल करके दिए हैं। तो बच्चों हमें क्या करना है, इन जो सेंटेंसेस को हमें अनजंबल करना है और इन्हें सीक्वेंस में लगाना है, जिस सीक्वेंस में ये आने चाहिए। ठीक है, तो चलिए कर लेते हैं। जो हमने स्टोरी पढ़ी है उसके अकॉर्डिंग कर लेते हैं। Penny felt hemmed in when Johnny propose to bring the fawn home. जब जोडी ने बोला था कि मुझे फ़ोन को वापस लाना है, तो उसके जो फादर है उनका नाम पेनी है, उन्होंने हाँ कर दी थी, है ना। ये वाला है एक तो। Millville offer to give a ride to Jody to find the fawn. जो मिलविल थे उन्होंने ऑफर करा था कि भाई अगर तुम फ़ोन को ढूंढना चाहते हो, जोडी ने जब इच्छा जताई थी फ़ोन को ढूंढने की, तो उन्होंने बोला था ठीक है मैं अपने हॉर्स पे तुम्हें लेके जाऊंगा। तो एक ही ये सेंटेंस है। अभी हम इन्हें सीक्वेंस में लगाएंगे, लेकिन पहले मैं आपको समझा दूं ये क्या है। फिर तीसरा सेंटेंस है फोन्स मदर वॉज किल्ड। जो फ़ोन यानी कि जो हिरनी का बच्चा था उसकी मम्मी मर गई थी। हाँ ये पक्की बात है, क्योंकि जो डो थी वो मर गई थी। जोडी के जो पापा थे पेनी, उनके ट्रीटमेंट के लिए उसको मारना पड़ा था, है ना। तो फिर उस एक तो ये हो गया। जोडी सेंड मिलविल बैक, जो जोडी है उसने मिलविल को वापस भेजा। Jody's mother was stunned at what Jody had said. जो जोडी की मम्मी है उसके ऊपर वो आश्चर्यचकित हो गई कि जोडी ने क्या कहा। तो अब हम इन्हें सीक्वेंस में लगाते हैं बच्चों। देखो सबसे पहले क्या हुआ था आप बताइए। सबसे पहले जो फ़ोन की मदर थी, जो मतलब उसकी जो आपका हिरन था, हिरनी का जो बच्चा था, उसकी मम्मी मर गई थी। तो हम सबसे वन नंबर वन देंगे, जो आपका तीसरे नंबर का है इसको हम देंगे नंबर 1, राइट। चलिए अब दूसरा, अब दूसरा क्या होगा, जोडी के जो पापा हैं उन्होंने क्या करा था, उन्होंने हाँ भी भर दी थी कि अगर आपको लाना है उसको वापस, किसको? फ़ोन को। तो उसके पापा ने हाँ बोल दिया था, तो ये हो जाएगा आपका नंबर टू, है ना। फिर उसके बाद क्या हुआ था, जोड़ी की जो मदर थी उन्होंने भी बोल दिया था, जब जोड़ी ने हाँ लाने को बोला वो आश्चर्यचकित रह गई थी, है ना। तो ये आपका नंबर तीन पे आ जाएगा। नंबर चार पे क्या हुआ था, मिल विल ने ऑफर किया था, ठीक है मैं तुम्हें फ़ोन को अगर तुम ढूँढने, हिरनी के बच्चे को अगर तुम ढूँढने जा रहे हो जोड़ी, तो मैं तुम्हें लेके चलता हूँ। ये फिर मिल विल ने बोला। जब वहाँ पे पहुँच गए तो मिल विल को जो जोड़ी है उसने मिल विल को वापस भेज दिया। तो ये इस तरीके से आप सीक्वेंस में लगाओगे। तो लिख लो इनमें, यहाँ पे, यहाँ पे टू आ गया, यहाँ पे फोर आ गया, यहाँ पे वन, यहाँ पे फाइव और यहाँ पे थ्री। तो ये हो गया आपका अनजम्बल्ड, ठीक है। ये हमने सही सीक्वेंस में लगा दिया है सारे सेंटेंसेस को, ठीक है। चलिए ये काम हम हमने कर लिया। अब पढ़ते हैं जो आगे का रिमेनिंग चैप्टर है, पार्ट टू, ठीक है। चलिए अब ध्यान से सुनना बच्चों। देखिए अब क्या हुआ उसके बाद, he waited for the second sound of the hooves to end. अब उसने, उसने किसने, जोड़ी की बात हो रही है, जोड़ी ने तब तक वे-, वेट किया जब तक हूव्स होते हैं खुर, मतलब जो घोड़े के पैर होते हैं, जो इस, जो इस शेप के होते हैं थोड़े, है ना, ऐसे ऐसे से होते हैं ना उनके नि-, पैर जो खुर होते हैं, तो उसका जब तक वेट किया जब तक ज-, वो जो खुरों की आवाज़ है, जो उसके पैरों की आवाज़ है, वो बंद नहीं हो गई। Then cut to, to the right, फिर वो राइट की तरफ मुड़ा। द स्क्रब वाज स्टिल, जो वो टह-, जो वहाँ पे पेड़ पौधे थे वो बिल्कुल स्थिर थे। Only his own crackling of twigs sounded across the silence. केवल जो क्रैकलिंग होता है, ट्विग होती है, जो छोटी छोटी टहनियाँ होती है, क्रैकलिंग है, उनकी आवाज़ को बोला है, उनकी साउंड, जो उसकी आवाज़ आ रही थी बस उनकी, वो चुप्पी को तोड़ रही थी, क्योंकि वहाँ पे इतनी चुप्पी थी, इतना सब कुछ शांत था कि वो जो पेड़ों की टहनियों की आवाज़ है ना, वो उस चुप्पी को तोड़ रही थी। He wondered for an instant if he had mistaken his direction. अब वो थोड़ी देर के लिए तो उसने सोचा कि ऐसा तो नहीं है कि उसकी जो डायरेक्शन है, जो उसकी दिशा है, वो उसने खो दी है, मतलब उसको पता नहीं चल रहा कि किधर जाना है। Then a buzzard rose in front of him. फिर उसके सामने एक आवाज़ सुनाई दी, है ना, बजर्ड, बजिंग की आवाज़ आती है, ज़, ऐसी तो कोई, कोई आवाज़ आई। And flapped into the air, फिर हवा में फड़फड़ाने की भी उसको आवाज़ सुनाई दी। ये सारी आवाज़ें हैं, पहले क्रैकलिंग आया, फिर बजर्ड आया और अब फ्लैप्ड, ठीक है। तो ये सारी आवाज़ें हैं।
He came into the clearing under the oaks. अब वो जो ओक्स के जो ओक्स हैं वहाँ पे खड़े हुए हैं उनको क्लियर करते हुए, उनको हटाते हुए आगे आया। Buzzard sat in a circle around the carcass of doe. और वो बजर्ड्स क्या हैं? वो बजर्ड्स हैं, ये देख रहे हो ना आप, ये इतनी सारी जैसे आपकी काइट होते हैं, ईगल होते हैं, जो प्रे बर्ड होती है ना, शिकारी जो चिड़िया होती हैं, जो आपके जो, जो मीट मांस को खाती हैं मरे हुए के, तो इस तरीके की। तो वो बोल रहे हैं कि वो जो बजर्ड है वो उसके चारों तरफ थी और अपने पंखों को हवा में फड़फड़ा रही थी, ठीक है। Buzzard sat in a circle around the carcass of doe. और जो वो हिरनी का काराकास होता है, जो आपका अस्थि पंजर होता है, जो उसका कंकाल होता है, जो उसके कंकाल को चारों तरफ बैठी हुई हैं, आप देख रहे हो ना, यू कैन सी हियर, इस पिक्चर में आप देख सकते हो कि ये इसके चारों तरफ सर्कल बना के बैठी हैं, क्योंकि जैसे चील होती है, जैसे बाज होते हैं जो मर जाते हैं ना, जो, जो भी जानवर मर जाते हैं जंगल में, वो उनको खाते हैं। तो इसी तरीके से जो भी उस कंकाल पे लगा हुआ होगा मीट, उसको खा रही होंगी। They turned their head on their long scrawny necks and hissed at him. अब जब उन्होंने जोड़ी को देखा तो उन्होंने अपनी गर्दन को घुमाया, है ना, गर्दन घुमाया और फिर क्या किया उन्होंने, उसको जो अपनी जो गर्दन घुमा के उसको हिसकी हिसकी साउंड करी, मतलब उसको डराने की कोशिश करी। लेकिन जोड़ी तो बहादुर बच्चा है। He threw his bow at them. जो उस अपने हाथ में उसने बो यानी कि एक पेड़ की टहनी, जो बो होता है उसको शाखा को बोलते हैं, जो थोड़ी सी बड़ी होती है, ट्विग तो होती है छोटी सी टहनी, है ना, जो बो होती है वो थोड़ी बड़ी के लिए बोलते हैं। तो जो उसके हाथ में टहनी थी उसने उनको उसके ऊपर फेंक के मारा। And they flew into the adjacent tree, और वो उसके आसपास वाले पेड़ पर उड़कर बैठ गई। कौन? वो जो बजर्ड थी वहाँ पे जो बैठी हुई थी ना, बजर्ड्स, उनकी बात हो रही है। The sand showed large cat prints but the cat big cats killed fresh and they had left doe to the carrion birds. वो कह रहे हैं कि उसने वहाँ पे निशान देखे, पैरों के निशान देखे, कैट प्रिंट्स। कैट प्रिंट्स पता क्या? बिल्ली के पैर। बिल्ली की जो आप ये देखते हो ना, जैसे लायन होता है, लिपर्ड होता है, चीता होता है, जो शेर चीता है ये भी बिल्ली की प्रजाति में आते हैं। तो वो कह रहे हैं कि उसने जो शेर चीते इनके भी देखे थे निशान, लेकिन वो तो फ्रेश मतलब ताज़ा मीट, मीट खाते हैं। तो उन्होंने क्या करा, वो जो मीट था ना, वो जो हिरनी का जो मीट था उसको, क्योंकि वो मरी हुई थी, तो उसका मीट खाने के लिए ये जो चील कौवे थे इनके लिए छोड़ दिया, बजर्ड्स वगैरह के लिए छोड़ दिया था। वे तो नहीं खाते, वे तो ताज़ा मारते हैं फिर खाते हैं। जो बिग कैट किसके लिए आया है यहाँ पे? शेर के लिए, चीते के लिए, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं दूसरे जो पैराग्राफ है उसमें क्या है।
He parted the grass at the place where he had seen the fawn. अब वो वहाँ से उस घास की तरफ गया जहाँ पे उसने उस फ़ोन को, मतलब वो जो हिरनी का बच्चा था उसे देखा था। It did not seem possible that it was only yesterday. और वो कहता है कि ये उसके लिए संभव नहीं था, ये तो उसने कल ही देखा था। The fawn was not there, कि वहाँ जो उस हिरनी का बच्चा है वो तो वहाँ पे है ही नहीं। He circled the clearing, there was no sound. जब उसने चारों तरफ से साफ करके देखा तो उसने देखा वहाँ पे तो कोई आवाज़ ही नहीं है। नो साइन, कोई उसका पद चिन्ह ही नहीं है, कोई निशान, नामो निशान ही नहीं है। The buzzards cackle their wings impatient to return to their business. और जो वो बजर्ड्स हैं, जो वो जो वो बैठी हुई थी, ये जो देख रहे हो ना, ये ये जो बर्ड है, जो बड़ी वाली चिड़िया होती है जो खाती है मांस को, वो बैठी हुई थी, इम्पेशेंट थी, मतलब अधीर हो रही थी वापस लौटने के लिए अपने काम के लिए। क्या काम? जो वो हिरनी के मांस को खा रही थी ना, उसको करने के लिए वो वापस अधीर हो रही थी आने के लिए। He return to the spot, और वो फिर उस जगह पे वापस लौटा जोड़ी, where the fawn had emerged and dropped on all fours. वहाँ पे लौटा जहाँ पे उसने उस फ़ोन को देखा था, ठीक है। Studying the sand for the small hoof prints, और उसने वहाँ पे देखा जो वो सैंड है, है ना, जो हाँ वो जो वो रेत है वहाँ पे छोटे छोटे जो पैरों के निशान बने हुए हैं, ये देख रहे हो आप, ये पैरों के निशान बने हुए देखे। फिर the night's rain had washed away all tracks except those of cat and buzzard. जो रात की बारिश आई थी उसने सारे निशान धो दिए, केवल किस चीज़ के निशान बचे हुए हैं, जो वो बिल्लियाँ, बिल्लियाँ यानी कि जो शेर चीते जो भी आए होंगे उनके, और ये जो चील कौवे हैं, जो ये बजर्ड्स हैं, ये जो बड़ी वाली चिड़ियाँ हैं, केवल इनके पद चिन्हों के निशान हैं और सारे निशान क्या हैं, धुल चुके हैं। तो अब जो जोड़ी है उसको कुछ नहीं मिला, लेकिन बच्चों अभी आगे भी स्टोरी बची है, उसको पढ़ेंगे हम अगली वाली वर्कशीट में। जो आज की वर्कशीट में काम दिया है करने को उसको कर लेते हैं पहले। देखिए आज हमें क्या करना है, fill in the following blanks using the hints below. अब हमें नीचे हमें यहाँ पे हिंट दिए गए हैं, हर एक लाइन के पीछे हमें एक खाली स्थान भरना है और ये जो हमारे आगे दिए गए हैं ऑप्शंस उसमें से ढूंढ के। चलिए पहला देखो, who was it that went away on the horse. कौन था जो हॉर्स पर गया था? तो बताइए कौन था जो चला गया था हॉर्स को छोड़ के? तो ये था मिलविल, ठीक है। किसको भेज दिया था जोड़ी ने? ये थे आपके mister Mill, M I double L Mill, W H double E L, Wheel, Mill Wheel. Jody was trying to find, और जोड़ी किसको ढूँढने की कोशिश कर रहा था? तो ये तो आप बहुत अच्छे से जानते हो, बार बार पढ़ रहे हैं हम। फ़ोन को ढूँढने की कोशिश कर रहा था, तो आप यहाँ लिख लिख देंगे द F A W N, the fawn, ठीक है। चलिए तीसरा, Jody had come to the place where, Jody उस जगह पे आया था जहाँ पे there was a stream of water, जहाँ पे पानी था। He had seen the fawn, जहाँ पे उसने फ़ोन को देखा था। वो उस जगह पे आया था क्योंकि फ़ोन को ढूँढने आया है तो वहीं पे तो आएगा जहाँ पे उसने उस जो बच्चे को देखा था। तो आप लिख दीजिए ही, he had seen the fawn, ठीक है, ये हो गया आपका। अब चलते हैं चौथे की तरफ, जो फोर्थ है, Jody got rid of buzzard by throwing his. अब उसने कैसे छुटकारा पा-, पाया उन जो, जो बजार्ड, जो वो चिड़ियाएँ थी, कैसे छुटकारा पाया उन पक्षियों से? तो उसने क्या फेंका था? Bough, B O U G H. तो इसमें क्या भर देंगे आप? इसमें भर देंगे B O U G H, bow, ठीक है, ये हो गया आपका। अब चलते हैं अगले की तरफ। अगला है व्हाट डिड द, ये रहा, ये वाला पांचवा, whose footprints did the sand show, किसके फुटप्रिंट्स दिखाई दे रहे थे उस जो वो सैंड था, जो रेत था, किसके फुटप्रिंट्स थे? तो वो थे आपके बिग कैट्स के। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे? यहाँ पे लिख देंगे आप बी आई जी बिग और C A T S cats. Okay, ये हो गया आपका आंसर। सिक्स में देखिए, what did the buzzards do on seeing Jody, क्या किया जो जब उन्होंने बड़ी वाली चिड़ियाओं ने, बजर्ड्स ने जोड़ी को देखा तो उन्होंने क्या किया? हिस्ड एट हिम, उसकी तरफ आवाज करी, है ना, जैसे आप बंदर को देखते हो ना और बंदर आपकी तरफ गुर्राने लगता है, इसी तरीके से। तो H I double S E D hissed at him लिख देंगे, ठीक है। चलिए सातवां देखिए, why did the buzzards clack their wings, जो वो बजर्ड्स थी, जो वो चिड़िया थी, उन्होंने अपने पंखों को क्यों क्लैक कर रही थी? टू गिव जोड़ी डायरेक्शन, जोड़ी को दिशा बता रही थी। To return to their business, क्योंकि वो अपने काम पे लौटना चाहती थी। तो यहाँ पे लिख देंगे to return to their business, right, ये आप कर देंगे, ये हो गया आपका। अब देखो, find a word from the above extract which means, अब हमने जो पढ़ा है उसमें से हमें ऐसा वर्ड ढूंढ रहे हैं जो इसका अर्थ बता रहा है। तो नियर बाय, नियर बाय, तो नियर बाय का क्या आया था? Adjacent, A D J A C E N T, ठीक है, ये लिख देंगे। अब large branch of a tree, एक बड़ी जो ब्रांच होती है ट्री की, उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं bough, B O U G H. तो ये तो आपको खुद से भरने थे दोनों एडजेसेंट, और वो भर देंगे। और ये हो गई आपकी आज की वर्कशीट इंग्लिश की। और मैं आशा करती हूँ कि वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल रही होगी, हेल्पफुल रही होगी। तो सारे बच्चों को क्या करना है, जैसे आप प्यारे से बच्चे हैं ऐसे एक प्यारा सा कमेंट छोड़ना है। जिन बच्चों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा है, सारे बच्चे अभी वीडियो को लाइक करेंगे और अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर करेंगे और नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबाएंगे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए। Thank you students.